नमस्कार दोस्तों, MMS news 24 में मैं फरीद खान आपका स्वागत करता हूं। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी कही जाने वाली मध्य प्रदेश के प्रमुख शहर इंदौर को आखिर कुछ लोग वहां के व्यापार को, वहां की जो आर्थिक व्यवस्थाएं हैं, अर्थव्यवस्थाएं हैं, उसे क्यों डामाडोल करने पर तुले हुए हैं? क्यों इंदौर का एक जो साफ स्वच्छ माहौल है उसे ख़राब करने पर तुले हैं? बात यहाँ इंदौर की नहीं, पूरे मध्य प्रदेश की और देश की है। अभी पिछले दिनों का मामला हरियाणा के नूंह का और मेवात का ख़त्म नहीं हुआ है। हरियाणा भी एक ऐसा प्रदेश है जो पूरी तरह से किसान प्रधान प्रदेश है, लेकिन यहाँ पर एक जो आर्थिक राजधानी है प्रदेश की, वहाँ पर कुछ लोगों ने एक मंदिर, एक मस्जिद और एक दरगाह उसे चुना, और वो भी इसलिए चुना कि वो वहाँ पर अपने कुकृत्य कर सकें। जी हाँ, मुकेरीपुरा इंदौर की मस्जिद में कुछ असामाजिक तत्वों ने पेट्रोल बम फेंका। पेट्रोल बम फेंकने का पूरा मामला सीसीटीवी फुटेज में कैद हो गया। इसी के साथ वहाँ की एक चांद शाह वाली दरगाह पर कुछ लोगों ने वहाँ की दरगाह की चादर हटाकर आग लगाने की कोशिश की। साथ ही एक व्यक्ति हनुमान जी के मंदिर में घुसा और अपनी बीवी बच्चे को छोड़ने के कारण हनुमान जी से इस तरह चिपका कि मूर्ति ही खंडित हो गई। ये तो रही ये बात कि ये ऐसे लोग ऐसी हालात क्यों पैदा कर रहे हैं और आखिर वो चाहते क्या हैं। क्या यह लोग ये चाहते हैं कि मध्य प्रदेश का जो साफ स्वच्छ जो माहौल है, एक अच्छी तरह से जो माहौल चल रहा है, उस माहौल को किसी भी रूप में ख़राब किया जाए। वो तो गनीमत रही कि इंदौर जिला पुलिस प्रशासन ने तुरंत मामले को ध्यान में लेते हुए सभी आरोपियों को पकड़ा है। इस मामले में युवतियां, कुछ लड़कियां भी शामिल हैं। इस तरह के कुकृत्य करने से क्या देश का और प्रदेश का, क्या इंदौर का माहौल ख़राब नहीं होगा, ये भी सोचना चाहिए। क्योंकि बड़ी मुश्किल से किसी भी व्यवस्था को समझाने के लिए, उसको बताने के लिए और उसको जताने के लिए पूरी तरह से शासन प्रशासन और एक आम नागरिक लगा रहता है। बड़ी मुश्किल से किसी का व्यापार चलता है, बड़ी मुश्किल से कोई अपने बच्चों को पालता है, लेकिन ये इस तरह से जो अराजक लोग हैं, क्या इनकी अराजकता की वजह से उन व्यापारी, उन गरीब लोगों के घर के चूल्हे किस तरह से जलते हैं, उन्हें कभी पता है? ये वही लोग हैं जो अपने काम से किसी को पूरी तरह से बर्बाद करने पर तुले होते हैं। इस तरह से ये बर्बादी देने वाले लोगों पर पूरी तरह से आम लोगों को ध्यान रखना चाहिए और हमारी।